RBI की मंथली रिपोर्ट आई। रिपोर्ट में यह बताया गया कि सितंबर तिमाही के दौरान औसत महंगाई 6 फीसद से ऊपर रह सकती है। RBI ने यह भी कहा कि सब्जियों की सीजनल महंगाई पर लगाम लगाने के लिए सप्लाई को लेकर बड़े स्तर पर सुधार की जरूरत है। जुलाई के दौरान देश में औसत महंगाई सात दशमलव चार चार फीसद रही, जो 15 महीने का ऊपरी स्तर है। सब्जियां महंगी होने की वजह से महंगाई में सबसे ज़्यादा बढ़ोतरी हुई है। इसके अलावा अनाज, दालें और दूध की महंगाई बढ़ने की वजह से भी महंगाई दर में इजाफा हुआ है। सर, क्या इसका संबंध भी आपको लगता है मानसून वाली खबर से है कि अगर पूरी तिमाही के लिए हम ये मान रहे हैं कि महंगाई ऊपर रहेगी?
रिजर्व बैंक ने खुलकर अपनी अपने नोट में अपनी समीक्षा में तो नहीं कहा कि मानसून के रिवाइवल अल नीनो का असर क्या है, लेकिन अगर आप रिजर्व बैंक की मौद्रिक पॉलिसी समीक्षा के दौरान जो टिप्पणियां आई थी उन्हें देखें तो आपको समझ में आएगा कि रिजर्व बैंक को लग रहा है कि अगस्त, सितंबर और अक्टूबर के महीनों में बारिश और मौसम का मिजाज वैसा नहीं रहने वाला है। वैसे भी महंगाई की दर सात फीसदी से ऊपर निकल चुकी है और रिजर्व बैंक और बाकी सरकार के तमाम महकमे जो महंगाई से निपटने की कोशिश करते हैं वो इस बात के लिए तैयार हो रहे हैं कि त्योहारों तक ये महंगाई खिंच सकती है और लंबी चल सकती है। और भारत के भारत में जो प्रमुख त्योहारी सीज़न है जहां सबसे ज़्यादा मांग की उम्मीद है और ये माना भी जा रहा है कि इस मौसम में शायद बेहतर मांग निकलेगी, उसके ऊपर महंगाई का साया है और महंगाई का असर हमें अभी से लेकर अक्टूबर नवंबर तक दिखाई देगा। एक तो वजह मानसून का स्वभाव और सूखे का की संभावना है। दूसरी चीज़ ये कि अगर मानसून का रिवाइवल नहीं होता है, अब जब सबसे ज़्यादा बारिश की ज़रूरत है तब नहीं होता है, तो पैडी के उत्पादन में या धान के उत्पादन में कमी आएगी। दाल को लेकर चुनौती काफ़ी ज़्यादा गहरी बनी हुई है। भारत सरकार दाल आयात कर रही है, मोजाम्बिक उसका प्रमुख सप्लायर है। अब इस तरीके की खबरें आ रही हैं कि सरकार और सरकार के बीच में बातचीत के बावजूद भी मोजाम्बिक के ट्रेडर भारत को सस्ती दाल देने को तैयार नहीं है। महंगी दाल भारत को बेची जा रही थी, यानी जो आयातित दाल आएगी वो भी भारतीय बाजार में महंगाई को कम करने में मदद नहीं करेगी।